आरक्षण का प्रतिशत बढ़ाया है पचहत्तर प्रतिशत, अगर नीयत साफ है तो पचहत्तर परसेंट आरक्षण की जो सीमा बढ़ाई गई है उसको आप संविधान की नौवीं अनुसूची में डालिए। दावा किया था कि सरकार बनाएंगे, सरकार में हमारी भूमिका होगी, लेकिन हम चुनाव लड़ेंगे। मोदी जी का तानाशाही है क्या कि जहां वो चाहेंगे वही हम लड़ेंगे, जहां मर्जी करेगा वहां लड़ेंगे।
के मुख्य प्रवक्ता Neeraj Kumar हैं हमारे साथ बातचीत के लिए, प्रेस कॉन्फ्रेंस था।
नहीं, आज का ये संवाददाता सम्मेलन इस बात के लिए था कि भारतीय जनता पार्टी केवल ऐसा कोई सगा नहीं जिसको भाजपा ने ठगा नहीं। तो भाजपा कानून संशोधन और सर्वोच्च न्यायालय के फैसले के बावजूद भाजपा शासित राज्य मणिपुर, अरुणाचल प्रदेश, एनडीए शासित और केंद्र शासित क्षेत्र लक्षद्वीप, सिक्किम, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, अंडमान निकोबार, पांडिचेरी, चंडीगढ़ में सामान्य रूप से आर्थिक रूप जो गरीब तबके हैं दस परसेंट जिनको आरक्षण मिल है उसकी सुविधा नहीं दिया जा रहा है। और साथ ही साथ भाजपा शासित प्रदेश हरियाणा, गुजरात, गोवा, असम में पचास परसेंट भी आरक्षण नहीं दिया जा रहा है, जो उसका मौलिक हक है। दादर नगर हवेली और चंडीगढ़ जैसे में पचास परसेंट जातीय आरक्षण नहीं, और अगर जातीय आरक्षण दे भी रहे हैं तो देवभूमि उत्तराखंड जहां जाते हैं केदारनाथ के गुफा में ही ज्ञान लेने, मंत्रोच्चार करने, चौदह प्रतिशत, हरियाणा में तेईस प्रतिशत, मणिपुर में सत्रह प्रतिशत, त्रिपुरा में दो प्रतिशत, मध्य प्रदेश में चौदह प्रतिशत। भारतीय जनता पार्टी यह बताए कि संविधान के मौलिक अधिकार के तहत अगर पंद्रह और सोलह के अनुच्छेद के तहत अगर आरक्षण संवैधानिक अधिकार है तो चाहे पिछड़ा वर्ग हो, अति पिछड़ा वर्ग हो या सामान्य वर्ग हो, जो हमने आरक्षण का प्रतिशत बढ़ाया है पचहत्तर प्रतिशत, अगर नीयत साफ है तो पचहत्तर परसेंट आरक्षण की जो सीमा बढ़ाई गई है उसको आप संविधान की नौवीं अनुसूची में डालिए और देश भर में जो दस प्रतिशत आरक्षण मिला हुआ है उसको भी नौवीं अनुसूची में डालिए। अगर नहीं डालते हैं इसका मतलब आपके मन में महापाप है।
एक सवाल है कि पांच राज्यों के एग्जिट पोल आने शुरू हो गए हैं, बीजेपी आगे है, कांग्रेस भी कहीं आगे है, आप लोग भी किस्मत आजमा रहे थे, कहाँ हैं आप लोग?
नहीं नहीं, गौरतलब यह है कि देश के आदरणीय प्रधानमंत्री जी मणिपुर में बेटियों के साथ जो पाप और हुआ, मिजोरम जाने का हिम्मत नहीं जुटाए पाए प्रधानमंत्री। कलेजा में दम नहीं हुआ कि चुनावी प्रचार में जाएं।
हमारा मुकुट है। तो अब तो चुनाव के नतीजे आने वाले हैं। अब तक जो प्राप्त सूचना के अनुसार मोदी मैजिक पर गहरा जख्म का असर bihar की जाति गणना का है। चूँकि कांग्रेस सहित विभिन्न पार्टियां जाति गणना का समर्थन कर रही थी, चुनावी प्रचार का यह मुद्दा बन गया है। हमारी उम्मीद है कि जनता जो लगता है आबो हवा से भाजपा के खिलाफ जनादेश जाएगी, तब आदरणीय प्रधानमंत्री जी का फर्जीवाड़ा और उजागर होगा।
नहीं नहीं, आप JDU ने भी कैंडिडेट उतारा था, क्या लगता है आपको, क्या आसार लग रहे हैं?
हम तो संग, हम तो संगठन विस्तार के लिए लड़े थे, कहीं नहीं दावा किया था कि सरकार बनाएंगे, सरकार में हमारी भूमिका होगी, लेकिन हम चुनाव लड़ेंगे। मोदी जी का तानाशाही है क्या कि जहां वो चाहेंगे वही हम लड़ेंगे, जहां मर्जी करेगा वहां लड़ेंगे।
तो इंडिया अलायंस यानी कि मजबूत है।
बिल्कुल इंडिया अलायंस मजबूत नहीं है तो तब ऐसे कैसे असर हो रहा है? ये मोदी जी की बेचारे मिजोरम जाइए नहीं पाए, एकदम जतरा दिखाते दिखाते परेशान थे, एकदम राशि फल के अनुसार भी कि अब जाएं, कल जाएं, परसों जाएं, हिम्मतें नहीं हुआ जाने का, लगा कि जलील नहीं कर दे जनता हमको।
अच्छा, nitish kumar को लेकर लालू यादव का जो एक बयान आया है, उन्होंने कहा है कि nitish kumar का कोई जोड़ नहीं, तो यानी क्या प्रधानमंत्री के लायक है nitish kumar?
नहीं, प्रधानमंत्री न पद के उम्मीदवार हैं न हम संयोजक के उम्मीदवार हैं। हमने जो bihar में महागठबंधन बनाया, इंडिया अलायंस बनाया, उसका गहरा जख्म है नरेंद्र मोदी को कि पहले अपने आप को पिछड़ा बताया, फिर अति पिछड़ा बताया, अब बेचारे जात का नया परिभाषा तय कर दिए। कौन है तो किसान है, तो युवा है। मोदी जी ये चाय बेचने वाला में पकड़ा गए हैं, कहीं आप चाय बेचे नहीं हैं तो पकड़ा गए जब रेड हैंड bihar से, तब इनका प्रवचन तरह तरह का हो रहा है, लेकिन सब कुवचने निकल रहा है।
चलिए, तो हमारे साथ JDU के मुख्य प्रवक्ता Neeraj Kumar थे। News4Nation के साथ नमस्कार।